एक बार स्वागत है साथियों, किन शिक्षकों की काउंसलिंग कब जल्द बताएगा शिक्षा विभाग। स्कूल समय अवधि पर निर्णय दो दिनों में। कल आपने देखा होगा कि माननीय शिक्षा मंत्री जी का जवाब आया था, सक्षमता परीक्षा उत्तीर्ण नियोजित शिक्षकों की काउंसलिंग किस दिन होगी, इसकी जानकारी जल्दी शिक्षा विभाग देगा और इसे लेकर के विभाग की ओर से सॉफ्टवेयर विकसित किया जा रहा है। विभागीय पदाधिकारी बताते हैं कि सॉफ्टवेयर के माध्यम से सभी शिक्षकों के लिए अलग अलग तिथि तय कर विभाग की वेबसाइट पर इसकी जानकारी दी जाएगी। मालूम हो कि शिक्षा विभाग ने एक अगस्त से सक्षमता परीक्षा उत्तीर्ण शिक्षकों के काउंसलिंग की तिथि तय की है। विभाग की वेबसाइट पर जानकारी प्राप्त करने के बाद शिक्षक उनके लिए निर्धारित तिथि को संबंधित जिले में जाकर काउंसलिंग के लिए उपलब्ध होंगे। काउंसलिंग दौरान शिक्षकों से प्रमाण पत्रों आदि कागजातों का सत्यापन होगा और इसके बाद शिक्षकों के पदस्थापन की आगे की प्रक्रिया तय होगी। विभाग ने पहले ही यह साफ कर दिया है कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से शिक्षकों को जो जिला आवंटित हुआ है वहीं पर उनकी काउंसलिंग होगी। शिक्षकों के पदस्थापन को लेकर राज्य के स्कूलों को पांच श्रेणियों में बांटने का निर्णय लिया गया है। इनमें शहरी, अर्धशहरी, ग्रामीण, पहाड़ी क्षेत्र, दियारा के स्कूल शामिल हैं। और इसको लेकर के विभाग नीति बना रहा है कि किन शिक्षकों को कौन सी श्रेणी के स्कूल में पदस्थापित किया जाएगा। मालूम हो कि एक लाख सत्तासी हजार शिक्षकों ने सक्षमता परीक्षा उत्तीर्ण की है। तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण है कि काउंसलिंग की प्रक्रिया तो आप सभी को पहले से ही मालूम है कि जिला स्तर पर होगा और उसके लिए जिला शिक्षा पदाधिकारी जो है अपनी तैयारी भी कर रहे हैं, पर यहाँ पर पदस्थापन की बात किया गया है, उसका भी एक तिथि तय किया जाएगा और वह भी सॉफ्टवेयर के माध्यम से होगा पदस्थापन। और उसमें पांच प्रकार के स्कूल रखा गया है, क्षेत्र का नाम आपने अभी देखा ही है, तो वो प्रक्रिया भी काउंसलिंग के तुरंत बाद ही पूर्ण कर लिया जाएगा। ये मेरा कहना नहीं है, ये शिक्षा विभाग का कहना है। और उसके बाद ही आगे bpsc वाले शिक्षक हों चाहे कोई अन्य शिक्षक हों, उनका स्थानांतरण की जो बात आ रही है, पोस्टिंग की जो बात आ रही है, ट्रांसफ़र की जो बात आ रही है, वो होगा। ये आप सभी जान लीजिए। कल माननीय शिक्षा मंत्री जी ने स्पष्ट रूप से कहा है कि हम इस पर नीति तैयार कर रहे हैं और हम चाहते हैं कि हमारी नीति से ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है वो लाभान्वित हों, ज़्यादा से ज़्यादा शिक्षक लाभान्वित हों। कुछ शिक्षक अभी भी उससे लाभान्वित नहीं होंगे। तो देखिए आगे क्या होगा, जब तक हम लोगों के बीच नहीं आता है तब तक तो स्वाभाविक है सभी अपना अनुमान ही लगाएंगे।
10 से 4 बजे तक विद्यालय संचालन की अवधि, इसको लेकर के पिछले छह महीना से आप देख ही रहे हैं कि आवाज बुलंद किया जा रहा है, क्योंकि माननीय मुख्यमंत्री जी ने कह दिया था विधानसभा में महिला व दिव्यांग शिक्षकों को नजदीक पोस्टिंग मिलेगी, ये स्पष्ट रूप से माननीय शिक्षा मंत्री जी ने कह दिया है। विधान परिषद में मंगलवार को शिक्षा मंत्री सुनील कुमार ने कहा कि स्कूलों के प्रारंभ और बंद होने की समय सीमा पर विभाग दो दिनों में निर्णय लेगा। सुबह नौ बजे से स्कूल संचालन तेरह से इक्कीस तक होता रहा है और इसकी समीक्षा कर विभाग इस मामले का निष्पादन करेगा। आपको मालूम यह भी होना चाहिए कि शनिवार को हाफ डे होता था, उस हाफ डे को के के पाठक जी ने बंद कर दिया। उस पर भी ध्यान जो है वो आकर्षित करना होगा, हमें ध्यान दिलाना होगा माननीय शिक्षा मंत्री जी को कि आप जो कमेटी तय किए हैं उसमें उसको लेकर भी चर्चा आप करिए, क्या करने जा रहे हैं आगे। तो ये सब बातें कल विधान मंडल में हुई है और स्थानांतरण के लिए भी माननीय शिक्षा जी मंत्री जी ने बोला है कि नवल किशोर यादव के प्रस्ताव विशिष्ट शिक्षकों को स्वैच्छिक व ऐच्छिक स्थानांतरण के जवाब में शिक्षा मंत्री ने कहा कि महिलाओं दिव्यांगों का उनकी सुविधा के अनुसार नज़दीक में पोस्टिंग कर दिया जाएगा। तो देखिए, सभी का ध्यान रखना होगा। यदि आपको गुणवत्तापूर्ण शिक्षा चाहिए तो चाहे वो महिला हो, चाहे वो दिव्यांग हो, चाहे वो कोई भी शिक्षक हो, यदि उनके नज़दीक में पोस्ट खाली है तो स्वाभाविक है उनकी पोस्टिंग वहाँ पर होनी चाहिए, जिससे उनको आने जाने में सुविधा हो। और स्वाभाविक है जब वो आने जाने में ही अपनी सारी ऊर्जा लगा देंगे, 40 किलोमीटर जाएंगे घर से आएंगे, तो बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देने में उतने सजग, सतर्क और सावधान नहीं रहेंगे। यह बात आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं और पदाधिकारी भी इस बात से अवगत है। तो जो भी माननीय शिक्षा मंत्री जी करने जा रहे हैं उसमें थोड़ी सी इस बात का भी ध्यान रखना होगा कि यदि पोस्ट है खाली तो वहाँ पर यदि नज़दीक के शिक्षक हैं तो उनको देना चाहिए, चाहे वो महिला हो, दिव्यांग हो, पति पत्नी हो, चाहे कोई भी शिक्षक क्यों ना हो, चाहे bpsc वाले हों, चाहे वो नियोजित हो, चाहे वो विशिष्ट हो। इस बात की जानकारी माननीय शिक्षा मंत्री जी को होनी चाहिए। तो आप बने रहिए all tet taiyari चैनल के साथ। आप अपनी आवाज़ को बुलंद कर सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिएगा तो स्वाभाविक है आपकी आवाज़ बुलंद होगी। और चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो करके बेल आइकन की बटन दबा दें, क्योंकि लेटेस्ट अपडेट आप सभी के लिए मैं शिक्षा विभाग से लाता हूं, लाता रहूंगा, विश्वास दिलाता हूं। अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। सर धन्यवाद साथियों।